सत श्री अकाल बेटा जी, आज हम इस Video में डिस्कस करेंगे Velocity and Acceleration, यानी कि हमें थोड़ा सा मुंह ज़बानी कुछ चीज़ें समझ आए, हमें इसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग हो, Velocity क्या है, Acceleration क्या है। सबसे पहले इस पर डिस्कस करते हैं कि Velocity क्या होता है। तो Velocity जैसे हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, Velocity is equal to displacement divided by time, यानी कि यहाँ पर डिस्टेंस नहीं है, डिस्प्लेसमेंट है। डिस्प्लेसमेंट क्या है? डायरेक्शन के साथ अगर आप बताते हैं डिस्टेंस को और स्ट्रेट लाइन बताते हैं तो वो डिस्प्लेसमेंट कहलाई जाएगी। तो कुछ फ़र्क नहीं है, डिस्टेंस की तरह ही इसको मान सकते हैं, बट इसे डिस्प्लेसमेंट खास करके लिखा गया है क्योंकि Velocity जो है वो डायरेक्शन बताती है, यानी कि अगर चार की स्पीड है और माइनस चार की स्पीड है तो फ़र्क पड़ेगा। इस चीज़ को समझ कैसे सकते हैं? शॉर्ट फॉर्म में इसको लिख लेते हैं हम डी बाई टी, और v को हम, Velocity को हम लिख लेते हैं v, यानी कि v is equal to d by t करके भी समझा जा सकता है इसको। इसका मतलब क्या है कि कितनी डिस्प्लेसमेंट हो रही है, कितनी डिस्प्लेसमेंट हो रही है हर एक सेकंड में, हर एक यूनिट टाइम में। जैसे कुछ यहाँ पर वेलोसिटीज लिख देते हैं, देखिए मैंने लिख दिया यहाँ पर टू स्टेप्स पर सेकंड, ये एक Velocity है, ये मैंने Velocity की वैल्यू लिखी है टू स्टेप्स पर सेकंड, यानी कि कहना क्या चाह रहा है कि दो स्टेप लिए जा रहे हैं हर सेकंड में, ये हर एक सेकंड में दो स्टेप लिए जा रहे हैं, ये एक Velocity है। अब अगर हम स्टेप्स और सेकंड की जगह कोई और यूनिट यूज करें, कर सकते हैं। जैसे अगर इसकी जगह मैंने टू किलोमीटर पर आवर लिख दिया होता, जिसे हम पढ़ते हैं टू किलोमीटर इन वन आवर, तो आसानी रहती है समझने में। तो यहाँ पर हर आवर में, हर एक आवर में दो किलोमीटर कवर किए जा रहे हैं। और क्या साइन इंपॉर्टेंट है? यस, डायरेक्शन, यानी कि अगर कुछ नहीं लगा है तो पॉजिटिव समझिए, यानी कि पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ जो भी मानी हुई है हमने, वहां पर दो किलोमीटर कवर होते जा रहे हैं। थोड़ी सी बड़ी वैल्यू लेते हैं, फोर्टी किलोमीटर पर आवर का मतलब क्या हुआ? फोर्टी किलोमीटर इन वन आवर, यानी कि हर एक आवर में फोर्टी किलोमीटर डिस्प्लेसमेंट कवर हो रही है। याद रखिए डिस्प्लेसमेंट है, ये चीज़ जो है डिस्प्लेसमेंट है, ये चीज़ जो है डिस्प्लेसमेंट है, ये जो चीज़ है वो डिस्प्लेसमेंट है। अब थोड़ा सा लॉजिक लगाते हैं। अगर टू स्टेप्स पर सेकंड की स्पीड है तो बता सकते हैं चार सेकंड में कितने स्टेप्स कवर हो जाएंगे। हमें ये पता है, अगर इसे पढ़ लें अच्छे से, यानी कि फोर सेकंड्स में क्या होगा सबका निकालते हैं। फोर सेकंड में इस केस में क्या होगा, देखिए ये Velocity हो, दो स्टेप हर सेकंड में लेने हैं, एक सेकंड में दो स्टेप लेंगे, फिर कितना हो जाएगा नेक्स्ट सेकंड में चार छः आठ, तो हम एट स्टेप्स टोटल ले चुके होंगे।
ये हमारी कॉमन सेंस में बैठ जाना चाहिए एट स्टेप्स कैसे आ गए, क्योंकि हर एक सेकंड में सर दो स्टेप आप ले रहे हैं, तो पहले सेकंड में दो स्टेप ले चुके होंगे, फिर चार हो जाएगा, फिर छः हो जाएगा, फिर आठ हो जाएगा। ये क्या बढ़ रहा है? ये डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा है। तो हमने फाइनल निकाल लिया, आठ स्टेप्स हो जाएंगे फोर सेकंड में। अब उसी तरह से अगर टू किलोमीटर इन वन आवर की बात करें और कोई बोले बताइए फोर आवर बाद क्या क्या होगा, सेम चीज़, एक आवर में दो किलोमीटर, फिर चार हो जाएंगे, फिर छः हो जाएंगे, फिर आठ हो जाएंगे, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा एट किलोमीटर। अब ये बता रहा है फोर्टी किलोमीटर पर आवर। अब बताइए चार आवर बाद कितना डिस्प्लेसमेंट कवर हो चुका होगा, तो पहले आवर में फोर्टी, फिर एटी, फिर वन ट्वेंटी और फिर वन सिक्सटी, तो हमारे चार घंटे खत्म हो जाएंगे, तो वन सिक्सटी किलोमीटर कवर हो चुके होंगे टोटल। बट हर एक आवर में कितने हो रहे थे? चालीस। पॉजिटिव है इसलिए मतलब ऐड होते गए। यहाँ आठ किलोमीटर डिस्टेंस हो गया, बट स्पीड क्या थी? दो किलोमीटर की हर आवर में, हर एक घंटे में दो किलोमीटर की स्पीड रही। इस तरह से हम Velocity अंडरस्टैंड करते हैं। हम ये क्या चीज़ निकाल रहे हैं, समझ किससे रहे हैं? डिस्टेंस निकाल के, क्योंकि अगर फॉर्मूला ही देखें v क्या है, एक रिलेशन है डिस्प्लेसमेंट और टाइम का। तो जब हम Velocity की बात करेंगे तो हमारा डिस्प्लेसमेंट दिमाग में आना चाहिए कि डिस्प्लेसमेंट हो रही है कुछ टाइम में। अब अगर हमने ये कॉन्सेप्ट समझ लिया है तो अब Acceleration को भी समझ लेते हैं। Acceleration, Acceleration जैसे हमारी जो बाइक्स हैं उसमें लगा होता है एक्सेलरेटर, क्यों यूज करते हैं हम? स्पीड चेंज करने के लिए। यहां पर Acceleration बोलेंगे Velocity डिवाइडेड बाय टाइम। अब क्या चीज चेंज होगी? Velocity चेंज होगी, गाड़ी की स्पीड चेंज होगी टाइम के साथ। इसको लिखते कैसे हैं? V by T, ठीक है, v by T यानी कि Velocity। अब देखिए इनमें आपको सिमिलैरिटी दिखनी शुरू हो जाएगी, एक तरह की सेम ही बात है। Acceleration को हम लिख देते हैं a से, यानी कि a is equal to v by T कर कर भी याद रख सकते हैं। अब मैं सेम लॉजिक लगाएंगे यहाँ पर, पहले इसके यूनिट्स देख लें, क्योंकि यहाँ तो हमें स्पीड के पता है किलोमीटर पर आवर या किलोमीटर इन वन आवर पढ़ सकते हैं। इसके यूनिट्स कैसे निकालें? देखिए यूनिट्स निकालने के लिए v के यूनिट क्या होते हैं? किलोमीटर पर आवर है। उसके बाद देखिए नीचे भी टाइम है तो ये भी एक आर लग जाएगा, ये आर ये एच और एच जी जगह मल्टीप्लाई हो जाएगा, किलोमीटर पर आर स्क्वायर। यहाँ अगर करना होता तो स्टेप्स पर सेकंड स्क्वायर, तो किलोमीटर की जगह स्टेप्स होते और यहाँ सेकंड होते तो बोलता स्टेप्स पर सेकंड स्क्वायर। तो इस तरह से हम अंडरस्टैंड करते हैं। पढ़ते कैसे हैं इसको, रीड कैसे करते हैं, रीड कर सकते हैं यहाँ पर अपनी आसानी के लिए हम इसको रीड करते हैं किलोमीटर पर आर ऐसे लिखा और बोला kilometre per hour in one hour. Square लगाते वक्त बोला इन वन आवर, यानी कि हर एक घंटे में कितने किलोमीटर पर आवर से Velocity चेंज हो रहा है, यानी कि हर एक आवर में कितने किलोमीटर पर आवर की स्पीड चेंज हो रही है, उसको हम Acceleration बोलते हैं। कुछ भी नया नहीं है, अगर रेट के हिसाब से देखें तो दोनों चीज सेम है, वहां डिस्टेंस चेंज हो रहा है, यहाँ Velocity चेंज हो रही है। अब मैं Acceleration इनकी तरह ही लिखता हूं यहाँ पर। सपोज कीजिए हमारी Acceleration हो two steps per second in one second. देखिए बोलने का तरीका है, यानी कि टू स्टेप्स पर सेकंड की स्पीड या Velocity चेंज होगी हर सेकंड में। अब यहाँ पे लिख लेते हैं two kilometre per hour in one hour. जब टू लगा रहे हैं तो मुंह से निकल रहा है इन वन आवर, एक घंटे में दो किलोमीटर पर आवर की स्पीड चेंज हो जाती है। और वही forty kilometre per hour in one hour. अब ये तीनों चीज़ें उसी तरह से ऊपर लिख ली। अब हमें क्या चीज़ मिल सकती है, हम क्या चीज़ पूछ सकते हैं। जब हमें Acceleration की बात होगी तो हमारा ध्यान जाएगा सीधे Velocity की बात हो रही है, Velocity के चेंज की बात हो रही है, यहाँ पर डिस्टेंस से कंफ्यूज नहीं करना है। वेल, जब Acceleration की बात होगी तो Velocity की चेंज की बात होगी। तो हमें यहाँ बोला जा रहा है फोर सेकंड में बताइए Velocity कितनी चेंज हो जाएगी। तो एक आर, एक सेकंड में कितनी हो रही है, टू स्टेप्स पर सेकंड की, दूसरे में कितनी हो जाएगी चार, फिर छः, फिर आठ, यानी कि जो Velocity हो जाएगी फाइनल वो हो जाएगी two steps, eight steps sorry per second की। ठीक है, यहाँ डिस्टेंस आ रहे थे, ये डिस्प्लेसमेंट्स आ रहे थे, यहाँ किसकी बात हो रही है, Velocity कितनी चेंज हो रही है। तो फाइनली जब आप ये Acceleration दे देंगे two steps per second square की या two steps per second in one second की, तो चार सेकंड बाद देखेंगे Velocity चेंज हो चुकी होगी। कितनी हो चुकी होगी, आठ स्टेप पर सेकंड की हो चुकी होगी, गाड़ी की स्पीड बढ़ चुकी होगी, एक्सेलरेटर दो का दे दिया है आपने। अब यहाँ पर सेम ही हम करें तो इसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ा, सिर्फ स्टेप्स की जगह किलोमीटर आ गया है, टाइम की जगह सेकंड की जगह आर आ गया। तो फोर सेकंड में क्या होगा सर, पहले, पहले आर में क्या होगा, स्पीड हो जाएगी दो किलोमीटर पर आवर की, फिर चार, फिर छः और फिर आठ, यानी कि जो चार सेकंड बाद देखेंगे तो गाड़ी की स्पीड या कोई भी चीज़ है, ऑब्जेक्ट है, उसकी स्पीड जो हो जाएगी एट किलोमीटर पर आवर की हो जाएगी। अगर यहाँ पर चार आर बार देखें, चार घंटे बाद देखें तो स्पीड कितनी हो जाएगी, देखिए एक घंटे में four kilometre per hour in one hour हो रही है तो चालीस होगी पहले में, फिर अस्सी, फिर एक सौ बीस, फिर एक सौ साठ, तो यानी कि वन सिक्सटी। यूनिट क्या होंगे, किलोमीटर पर आवर, क्योंकि यहाँ पर ये किस चीज़ की बात हो रही है, Velocity के चेंज की बात हो रही है।
Velocity के चेंज की बात हो रही है। तो सबसे पहले तो हमें ये खुद से कुछ कुछ चीज़ें, कुछ कुछ वैल्यूज समझ कर खुद से लिखनी चाहिए, जिससे Acceleration का कॉन्सेप्ट और Velocity का कॉन्सेप्ट दिमाग में बैठ जाए। एक्चुअली अगर हम कोई चीज़ बोल रहे हैं, जैसे अगर मैं आपको बोलूँ थर्टी किलोमीटर पर आवर की Velocity है, तो इसका मतलब क्या है? अगर मैं बोलूँ thirty kilometre per hour in one hour की Acceleration है, तो उससे क्या मतलब है, इस ये हमारे दिमाग में बैठ जाना चाहिए। अब थोड़े से क्वेश्चन करते हैं। अगर पहले तो इसको पॉज कर लीजिए स्क्रीन को, ये एग्जाम्पल उतार लीजिए, खुद से थोड़े क्वेश्चन कीजिए, कोई डाउट है तो पूछिए, और उसके बाद ये अटेम्प्ट करते हैं। देखिए, किसी गाड़ी की स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर थी, ठीक क्या है, स्पीड है या Velocity है, Velocity बोल देते हैं, 40 किलोमीटर पर आवर की Velocity है। मैं उसे Acceleration देता हूं, यानी कि Acceleration दी जाती है 10 kilometre per hour in one hour की। Acceleration कितनी गई, 10 kilometre per hour in one hour की। तो ये बताइए, what is the velocity after three hours. तीन घंटे बाद देखें तो Velocity कितनी चेंज होगी होगी। 40 की थी पहले ही, Acceleration कितनी है, 10 किलोमीटर पर आवर की इन वन आवर, यानी कि हर घंटे में 10 बढ़ना है, तो एक घंटे में कितना कर देगा, 40 को 50 कर देगा, फिर अगले घंटे में कितना हो जाएगा, 60 कर देगा, और अगले घंटे में कितना कर देगा, 70 कर देगा। तो यानी कि जो हमारी स्पीड होगी वो हो जाएगी 70 किलोमीटर पर आवर की। ये हमारी फाइनल स्पीड हो गई। अब यही चीज़ जो है जो हम दिमाग में कर रहे हैं, इनके लिए फॉर्मूलेज हैं जो नेक्स्ट Video से हम स्टार्ट करेंगे। यानी कि अगर हमने देखा, यहाँ पर एक फॉर्मूला स्टार्ट करते हैं, आपने क्या किया, स्टार्टिंग की Velocity ली 40 तो पहले ही थी, और उसमें कुछ ऐड किया है। क्या चीज़ ऐड की है, आपने देखा Acceleration कितने की है, 10 की। कितने टाइम तक हुई, 3। 40 जमा 30 कितना होता है, 70। हमारा ऊपर वाला क्या था, कॉमन सेंस से, ये है बाय फॉर्मूला। यहाँ पे इसको बोल देते हैं इनिशियल स्पीड, स्टार्टिंग स्पीड को यू से डिनोट करते हैं। ये है हमारी Acceleration, ए से डिनोट करते हैं। ये क्या है, ये तो टाइम था, कितने टाइम तक पूछा गया था, और ये जो है फाइनल Velocity हो जाएगी जो पूछा गया कि फाइनल Velocity क्या है। ये एग्जाम्पल देखिए अपने दिमाग में आया कि नहीं, हमने मुंह जबानी कर लिया इसको। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी गाड़ी की स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर की है, और उसे Acceleration दी जा रही है, Acceleration दी जा रही है minus ten kilometre per hour in one hour की, यानी कि माइनस, ध्यान रखिए Acceleration Velocity ये सब नेगेटिव हो सकती हैं। फर्क क्या पड़ेगा देखते हैं, अगर कॉमन सेंस से कर पाएंगे तो इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। मुंह जुबानी। स्टार्टिंग Velocity कितनी है? 40 की। Acceleration कितनी गई? माइनस दस की, यानी कि हमसे बोला गया है कि जो स्पीड है, जो Velocity है वो कम होनी है माइनस दस से के हिसाब से हर आवर में। और कितने टाइम तक पूछा है? What is the velocity after three hours, तीन घंटे बाद कितनी Velocity होगी? तो पहली कितनी है? 40। Acceleration कितने की दे रहे हैं? माइनस दस की, कम की, यानी कि माइनस करना है। हमारी जो स्पीड है वो हर एक घंटे में 10 कम होती जाएगी। तो 40 की स्पीड है, पहले घंटे में कितनी कम हुई? 10, रह गई 30, फिर और 10 कम हो जाएगी 20, और फिर जो तीसरा घंटा है उसमें 10 और कम हो जाएगी, तब कितनी रह जाएगी? 10, यानी कि जो फाइनल स्पीड होगी 10 किलोमीटर पर आवर की रह जाएगी। ये हम कॉमन सेंस से निकाल रहे हैं, आप भी दिमाग से करके देखिए अगर ऐसा हो रहा है कि नहीं। अगर नहीं है तो क्लास में पूछिए। अब आगे देखिए, इसमें फॉर्मूला लगा सकते थे, वही जो हमने पीछे फॉर्मूला लगाया, v is equal to U plus A T formula बोलते हैं इसे। V है फाइनल Velocity, ये हमें निकालनी है, पता नहीं है। स्टार्टिंग की Velocity लिख दीजिए 40, प्लस Acceleration लिख दीजिए, Acceleration है माइनस की, डायरेक्शन का ध्यान, कितने घंटे तक? 3 घंटे तक। 40 माइनस तीस कितना होता है? 10, यानी कि जो Velocity है वो हमारे निकल जाएगी 10 किलोमीटर पर आवर की।